नमस्कार मेरा नाम है साचेब और आप देखना सुरू कर चुके है नेक्ष्ट नाई न्यूज पॉल्टिकल पाइड दोहजार बाइस अब जा चुका है लेकिन दोहजार बाइस में कुछ ऐसी राजनीतिक गटनाई हुई थी जिसको ले करके जो है कई राजनीतिक पार्टिय की मुख्यदारा राजनीति से जुड़ी समाजवादी पार्टि भी रहे समाजवादी पार्टि परिवार वाद की पार्टि से कहा जाता है क्योंकि इसमें मुख्य तोर पर तमाम पदों पर परिवार के लोग है चाहे वो अखिलेश यादव हो चाहे वो दिवंगत मुलाय सिंग यादव हो चाहे वो शिपाल सिंग यादव हो तेजपरताप सिंग यादव हो डिमपल यादव हो ये परिवार के लोग इस पार्टी में पूरी तरीके से बरेवें लेकिन 2022 के सुरुवात में उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले यहां समाजवादी पार्टी के अंदर एक टूट हुई और वो टूट नेताओं के बीच नहीं बलकि परिवार में हुई परतीक यादव मुलायम सिंग यादव के छोटे बेटे जो जिनकी पत्नी अपरना यादव जो सपा में राजनीती करती थी सपा ने उन्हें कई जगों से टिकट दिया लेकिन जीत हासिल नहीं हुई प्रतीक यादव प्रतीक यादव एक बिजनस मैने पेसे से राजनीती से अपने आपको दूर रखते लेकिन अपरना यादव जो है वो राजनीती में थी समाजवादी पार्टी के राजनीती में थी लेकिन उत्तर प्रदेश के 2022 के विदान सबाचुनाओं से पहले अपरना यादब ने यहाँ पर समाजवादी पार्टी का दामन छोड़कर भाजपा का दामन थाम दिया था जिसके पार्टी को लेकर के एक बड़ा मैसेज जनता के बीच कि इनके अपनी परिवार के लोग इनकी पार्टी और इनकी नीतियों से सहमत नहीं है तो हम लोग कैसे सहमत हो सकते हैं और इससे एक बड़ा नुकसान हुआ था समाजवादी पार्टी को दस अक्टूबर दो आजार बाइस को मुलाइम सिंग्यादफ समाजवादी पार्टी के संरक्षक का निधन हो गया जिसके बाद से पार्टी के तमाम नेताओं को एक जूट करना और परिवार को एक जूट करना एक बड़ी जिम्मिदारी अखिलेश यादव के लिए मानी जा रही थी इसमें शिपाल सिंग यादव को लगातार एक से दो महीने के बाद तो अखिलेश यादव मनाने में कामियाब रहे लेकिन मैं पूरी सीट पर जो चुना हुआ उसमें डिमपल यादव को ख़ा करके एक बड़ी जीत हासिल थी अब अपरना यादव को लेकर के एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या अपरना यादव को वापसी करेगी क्योंकि जिस उमीद से अपरना यादव भाजपा में गई थी वो उमीद उनकी पूरी होते वे नज़र नहीं आ रही है उनको लकनो का मेयर बन क्या उनको कोई फाइदा हुआ नहीं हुआ लेकिन परिवार की जो पार्टी है समाजवादी पार्टी उससे अगर जूड़ जाती है तो सायद उनको कोई फाइदा हो सकता था मुलाहिम सिग्य आदव ने ये तक कहाता है कि मैनपूरी से आप खड़े हो जाएए सैफ़ाई से कड़े हो जाएए जीत जाएए लेकिन उसके बावजूद भी डिमपल यादव ने जो है बगावत कर दी अपनी परिवार और अब परिवार को एक बार पिल से एक जूट करने की बात कही जा रही है जिसको लेकर कि ये सूतरों के हवाले से खबर आ रही है कि अपरना या झाल